तो नेताजी कहिन में आज बात उसी नेता की जिसमें ब्रेक में जाने से पहले जिनकी हम बात चर्चा कर रहे थे, रामानुजगंज से विधायक बृहस्पत सिंह की जगह इस बार कांग्रेस ने अंबिकापुर से महापौर महापौर डॉक्टर अजय तिर्की को मौका दिया है, जिस पर बृहस्पत सिंह बड़े नाराज हैं अपने टिकट कटने से लेकर, और इस पर IBC24 से उन्होंने खास बातचीत की है।
वर्तमान में रामानुजगंज से कांग्रेस के विधायक बृहस्पति सिंह हैं और वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं। लगातार पार्टी के लिए आपने काम किया है, लेकिन इस बार पार्टी ने मौका नहीं दिया, उम्मीदवार नहीं बनाया है, अजय तिर्की को मौका दिया जो अंबिकापुर से महापौर हैं। क्या स्थिति रहेगी आगे, क्या कहेंगे?
देखिए, क्षेत्र की जनता और पार्टी ने मेरे ऊपर भरोसा किया और लगातार 10 साल तक उस क्षेत्र का विधायक रहा और 10 साल में भी सारे अपने विधानसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं से बेहतर तालमेल और नेताओं से भी बेहतर तालमेल होने का नतीजा था कि मेरे विधानसभा से एक भी उम्मीदवार हमारे विरोध में खड़ा नहीं हुआ। लेकिन पार्टी हाईकमान ने 200 किलोमीटर दूर अंबिकापुर से 20 साल पहले वहाँ एक डॉक्टर थे बीएमओ, और उसको उम्मीदवार बना के भेजा है, तो हो सकता है हमसे बेहतर परफॉर्मेंस के उम्मीद पे पार्टी ने तय किया होगा।
क्या वजह लग रही, जैसा आप बता रहे हैं कि 10 साल आप लगातार विधायक थे वहाँ पर और बिना कोई विरोध था आपका, किसी भी स्तर पे कहीं से कोई विरोध नहीं था, सिंगल नाम गया गया था, फिर भी तो क्या ऊपर का कुछ दबाव लग रहा है आपको?
देखिए, आप सब लोग लगातार टीवी चैनलों के माध्यम से देख रहे हैं, ये समझौता हुई, पहला बार ऐसा हुआ जो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के नेताओं के बीच समझौता हुआ और भारतीय जनता पार्टी के हमारे मित्रों ने आदरणीय TS Singhdeo साहब जो डिप्टी सीएम हैं उनके खिलाफ डमी कैंडिडेट देने का तय किया है। जो TS Singhdeo साहब जिसको भी नाम तय करेंगे, जिसको भी नाम तय करेंगे कि सबसे कमजोर कैंडिडेट कौन है भारतीय जनता पार्टी का, उसको भारतीय जनता पार्टी टिकट देगी। और वहाँ के कदवार नेता माननीय नेताम जी के विरोध सबसे कमजोर कैंडिडेट उस क्षेत्र में नहीं खूब मिल पाया, तो बाहर से भेजकर, आप कल्पना कर लीजिए, बाहर से भेजकर वहाँ डमी कैंडिडेट देने काम किया है ताकि माननीय नेताम जी आसानी से जीत कर आ सकें और माननीय डिप्टी सीएम TS Singhdeo भी आसानी से चुनाव जीत कर आ सकें। कि लगातार माननीय टीएस सिंह जनता पार्टी को लाभ पहुंचाने का काम कर रहे हैं जब से अमित शाह जी के साथ उनकी मीटिंग हुई। पूरे कांग्रेस को उन्होंने चुनौती दिया, इसके बाद भी पता नहीं कांग्रेस क्यों चुप रहा, क्यों मौन रहा, इसका तो कांग्रेस हाईकमान ही बता सकते हैं। ये बहुत बड़ा गंभीर आरोप लगा।
बृहस्पति सिंह जी है वर्तमान में कांग्रेस के विधायक है रामानुजगंज से, हालांकि इस बार इनको प्रत्याशी नहीं बनाया, लेकिन इन्होंने बहुत बड़ा आरोप TS Singhdeo के ऊपर लगाया है कि TS Singhdeo शायद कुछ उनकी लालसा बढ़ गई है, इस वजह से वो भाजपा से साठगांठ कर लिए हैं, ऐसा उनका सीधा सीधा आरोप है। कैमरामैन रमाशंकर के साथ स्टार जैन, IBC24 Raipur.